हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में आज इस वीडियो के माध्यम से एक न्यू जो वैकेंसी है, नई जो भर्ती है, उसकी सूचना को साझा करने वाला हूं और उस भर्ती को लेकर के आपके कुछ जो डाउट्स हैं वो यहां पर मैं क्लियर करने वाला हूं। जैसे कि इसमें सैलरी कितनी मिलेगी, इसका पाठ्यक्रम क्या रह सकता है और इतने पदों पर कहाँ हमें जो है लगाया जाएगा, क्या ये सभी जो है चल रहा है, इस प्रकार के जो भी डाउट्स हैं आपके दिमाग में, है ना। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये कौन सी भर्तियों की बात हो रही है। तो ये उन भर्तियों की बात कर रहे हैं हम जिनके बारे में हाल ही में हमारे मुख्यमंत्री जी के द्वारा डिक्लेयर किया गया है कि हम इन पदों पर भर्ती निकालेंगे। कौन सी? तो देखिए, एक कहा गया है सफाई कर्मचारियों की भर्ती, ये एक अलग भर्ती है, ध्यान रखना, ये है सफाई कर्मचारियों की भर्ती। उसके बाद में दूसरी जो भर्ती निकालने का कहा है वो है वाहन चालकों की, यानी बस ड्राइवर जो होते हैं उनकी बात की गई है। और तीसरी जो निकाली जाएगी वो है चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी। तो ये तीनों भर्तियां अलग अलग हैं और बड़ी अच्छी बात यह है कि तीनों ही भर्तियों के अंदर अगर हम देखें तो आपके दसवीं पास वाला इसको आराम से फॉर्म को फिल कर सकता है। अब सबसे पहले मैं बात करता हूं सफाई कर्मचारियों की बात। सफाई कर्मचारियों की भर्ती अलग से निकाली जाएगी और इसके अंदर बड़ी अच्छी बात यह है कि कोई न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता नहीं रखी जाएगी। और दूसरी ये बात है इसमें अच्छी कि इसमें तेईस हजार आठ सौ बीस कर्मचारियों की भर्ती होगी। और ये जो है आपके पद किन के लिए है, तो जो नगर पालिकाएं हैं, नगर निगम है, नगर निकाय जितने भी हैं उनमें सफाई कर्मचारियों की भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। और इसके अंतर्गत सार्वजनिक सफाई व्यवस्था में जो कार्य अनुभव होगा उसके आधार पर आपका आवेदन करना है और लॉटरी के बेस पर जो है आपका चयन होगा। तो इसके अंदर किसी भी प्रकार के आपके कोई एग्जाम नहीं होने वाला, ना ही आपकी जो है कोई यहाँ पर पढ़ाई काम आने वाली है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई शैक्षणिक योग्यता नहीं मांगी है। हाँ, अगर आप सार्वजनिक स्थानों पर सफाई करते हैं पहले से ही या इस प्रकार का कोई कार्य कर रहे हैं, उसका अनुभव जो है वो आपको यहाँ मांगा जाएगा। जैसे आप किसी स्कूल वगैरह में ऑलरेडी लगे हुए हैं वगैरह, तो ठीक। इसके बाद वाहन चालकों की भर्ती, तो वाहन चालकों की लगभग 5000 पदों पर जो है भर्ती की जाएगी और वाहन चालक के लिए 10वीं पास न्यूनतम योग्यता होगी। और इसके साथ में जो है आपके पास में आपको पता होना चाहिए कि ड्राइविंग लाइसेंस भी दो प्रकार के होते हैं, एक हल्के वाहनों के, एक भारी वाहनों के, ठीक है। तो देखो वैसे तो हल्के वाहनों के पहले मांगे जाते हैं, लेकिन आपके पास में अगर भारी वाहन का है या आपने भारी वाहन के लिए अप्लाई कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, इसलिए आप पहले ही भारी वाहनों का ड्राइविंग लाइसेंस बनवा ले हुए हैं, ठीक है। उनको ही यहाँ पर जो है फॉर्म फिल करने का मौका भी मिलेगा, क्योंकि आपको गाड़ी चलानी है तो ऑब्वियसली बात है गाड़ी के लिए आपके पास लाइसेंस होना चाहिए। और लिखित परीक्षा के आधार पर जो है ये भर्ती होगी, यानी जब भी आएगी ये वाहन चालक की भर्ती तो 5000 पदों पर होगी और इसके अंदर एग्जाम होगा और 10वीं पास एग्जाम, इसका मतलब आप सीधे सीधे समझ सकते हैं कि यह जो है कहीं ना कहीं आपके जो पहले आपका वन रक्षक की भर्ती हुआ करती थी, कांस्टेबल की जो भर्ती होती थी, है ना, आपका जो ये कह सकते हैं, इसके अलावा और कौन सी आती है 10वीं पास में, जैसे अभी आपके ये जो पशु परिचर आई है, इस लेवल का ये एग्जाम जो है कंडक्ट किया जाएगा। रिटन एग्जाम की बात कर रहा हूं, तो अभी से ही आप जो है इन एग्जाम्स की तैयारी में लग जाइए। भर्ती का देखो बोला है तो इसका मतलब कभी न कभी जरूर आएगी, ठीक है। हो सकता है कि एक दो दिन ऊपर नीचे या थोड़ा सा डिले आगे पीछे होता रहता है, लेकिन भर्ती अगर बोली गई है तो फिर उसके बाद आती ही है, ठीक है। इसलिए आप इन भर्तियों पर तैयारी कर सकते हैं। इसके बाद में देखो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी और सफाई कर्मचारी दोनों अलग अलग भर्तियां हैं। सफाई कर्मचारी नगर निकायों के लिए है, वहीं पर चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों की भर्ती जो है वो लगभग 60,000 पदों पर की जाएगी। सबसे बड़ी भर्ती होगी राजस्थान की, ये ध्यान रखना। और लिखित परीक्षा के आधार पर होगी और 10वीं पास युवा को मौका मिलेगा इसके अंदर। अब इसमें आपको बता दूं कि 10वीं पास तो कहा है, लेकिन सच में कोई 10वीं पास जो है ना इसमें अप्लाई नहीं करते हैं। इसमें कहीं जो है बीए किए हुए, बीएससी किए हुए, एमए किए हुए लोग भी अप्लाई करेंगे। क्यों सर, ऐसा क्या है? अरे भाई इसमें ऐसा ये है कि आपकी जो ये भर्ती है इसके अंदर सैलरी बहुत तगड़ी मिलेगी। अच्छा सर सैलरी कैसे तगड़ी? देखो भाई सबसे पहले तो इसके अंदर जो ग्रेड पे रहेगा आपका वो रहेगा कितना, तो देख लो ये थोड़ा सा है ना, ये काम की चीज है, यहीं से हमें थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। ग्रेड पे इसका रहेगा आपका 1700। अगर मैं बात करूं लेवल की तो आपका लेवल रहेगा 1।
ठीक है। और प्रोबेशन के अंदर जो आपको सैलरी मिलेगी, किसमें, प्रोबेशन पीरियड जो होता है दो साल का, उसमें जो आपको सैलरी मिलेगी वो सैलरी रहेगी आपकी बारह हजार चार सौ रुपए। कितनी रहेगी? बारह हजार चार सौ रुपए। उसके बाद में आपका जो है यहाँ पर प्रोबेशन कंप्लीट होने के बाद जो आपको सैलरी दे होगी वो आपके बेसिक पर डिपेंड करेगी। तो आपका बेसिक जो है वो ऑलमोस्ट ये आप इसमें मान के चलिए सत्रह हजार सात सौ होता है। इसका जो बेसिक पे है वो कितना है, तो बेसिक पे है आपका सत्रह हजार सात सौ। इसके अंदर आप फिफ्टी परसेंट तो डीए मिला लो और एचआरए मिला लो, तो ऑलमोस्ट ये पूरा मिल मिला के आपका लगभग देखो भाई डीए पचास परसेंट यानी सत्रह हजार सात सौ का आधा, सत्रह हजार सात सौ का आधा यानी कि आपका सीधा हो गया साढ़े आठ हजार रुपये आप इसमें जोड़ दीजिए। हाँ, साढ़े आठ और वो साढ़े तीन सौ यानी लगभग नौ हजार रुपये आप इसमें जोड़ेंगे एक्स्ट्रा, तो ये आपका अट्ठाईस से उनतीस हजार तक आपकी सैलरी बनेगी। भैया कुछ भी नहीं कर रहे, घर पे बैठे बैठे कुछ मिल ही नहीं रहा, तो उससे तो बढ़िया है ना कि महीने का तीस हजार रुपये सैलरी मिले, और वो भी क्या करना है आपको, या तो स्कूल में लगाया जाएगा या किसी ऑफिस में लगाया जाएगा, ठीक है। स्कूल में लगाया जाएगा, कक्षा कक्ष साफ करना है, प्रिंसिपल का रूम साफ करना है, उसके अलावा जो है आपके जो बच्चे खाना वाना खाते हैं मिड डे मील वगैरह वो थोड़ा बहुत साफ करना है, और क्या करना है बताओ। तो आपको पढ़ने का पूरा समय मिलेगा। आप निश्चित रूप से ही इसके बाद में आगे आप जो भी अपना लक्ष्य रखते हैं, चाहे यूपीएससी रखो, चाहे आरएएस एग्जाम रखो, first grade, second grade, third grade, जो भी आप एग्जाम चाहें उसकी तैयारी आप जो है इसके साथ साथ कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों को बस इतना कहना चाहता हूं कि आप पागल नहीं बने, है ना। ऐसा नहीं सोचे कि हम कोई पियोन थोड़ी बनेंगे। अरे भाई पियोन भी जो है प्रमोशन भी होगा अगर आपके पास में क्वालिफिकेशन है तो, इतना तो सोचो। कई लोग पियोन से जो है शुरुआत करते हैं और रिटायर्ड होते होते डबल एओ यानी कि असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, सहायक प्रशासनिक अधिकारी तक पहुंच करके रिटायर्ड होते हैं। ये और बता दूं आपको, आपको लग रहा होगा अगर आपने दसवीं पास है इस पे लग गए, उसके बाद आपके पास बारहवीं की पास है आप, तो आपका एलडीसी में प्रमोशन हो जाएगा। अगर आप ग्रेजुएट हो गए तो आप फिर यूडीसी बनेंगे, और उसके बाद में आपका जो है ए डबल एओ में प्रमोशन होता है, फिर आप एओ बन सकते हैं। और अगर आपके पास में क्वालिफिकेशंस हैं, कितनी, केवल ग्रेजुएशन चाहिए, तो आप इजीली जो है इसमें आगे बढ़ेंगे। तो जो ग्रेजुएशन किया हुआ बंदा है वो तो निश्चित रूप से ही इसकी तैयारी करेगा। क्यों? क्योंकि वो सोचेगा कि भाई तीस हजार रुपए घर बैठे मिल रहे हैं, क्या करना है, स्कूल में जाके थोड़ा बहुत काम करके आना टीचर की तरह। और अगर आपके अंदर योग्यता होगी, आपको पढ़ाना आता होगा, तो ये काम करने के बाद आपको किसने मना किया, आप जाके क्लास ले लो।
कौन मना कर रहा है? तो आप अपने आप को ऐसे पियोन ही नहीं समझे, आप अपने आप के अंदर अगर स्किल रखते हैं तो आप बहुत आगे जाएंगे और मेहनत करिएगा तो आप आरएस भी बन सकते हैं। तो एक उदाहरण बनेंगे लोगों के लिए कि पियोन से शुरुआत करी और आज हम आरएस है। कई साथी जो है लैब असिस्टेंट बन जाते हैं, कई जो है एलडीसी बन जाते हैं, पटवारी, ग्राम सेवक, और फिर अपने जीवन के अंदर यूपीएससी क्वालिफाई करता है, कोई आरएएस क्वालिफाई करता है, कोई कॉलेज लेक्चरर बनता है, कोई इससे भी आगे जाकर के आगे भविष्य अपना सुनहरा बनाता है। तो आप लोगों को मैं यही समझाना चाहता हूं, कोई भी चीज छोटी नहीं होती है, लगातार आप मेहनत करते रहिएगा तो बाद में भी आगे बढ़ सकते हैं। हमेशा जो है शुरुआत तो एक छोटे कदमों से ही होगी। तो इसी के साथ आपको ये इंफॉर्मेशन देता हूं, तो आप इस इंफॉर्मेशन को अच्छे से ध्यान में रखते हुए जब भी ये वैकेंसी आए इसकी तैयारी में लग जाइएगा। और इस भर्ती के लिए कांस्टेबल, पशु परिचर, वन रक्षक, वनपाल, इसके जो पेपर्स थे उनके ऊपर एनालिसिस, उनके जो सिलेबस था वही सिलेबस यहाँ रह सकता है। इसलिए अभी से ही Rajasthan GK, science, maths, reasoning ये तो तैयार कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।